Friends, this is the third video of design of steel structure. इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि STEEL STRUCTURE का जो डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन जो बना था, प्रोडक्शन होता है, मैन्युफैक्चरेशन होता है, तो वो सब जो सेक्शन होता है उसका शेप क्या होता है, तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में देखेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग कि सबसे पहले हम लोग कल देख चुके हैं कि क्या-क्या रेट में मिला था। कल हम लोग देखे थे कि I S W B six hundred at the rate one point four two three के किलो न्यूटन पर मीटर के हिसाब से मिल रहा था। यहाँ तक हम लोग कल देख चुके थे कल के वीडियो में। आज के वीडियो में है कि ROLLED STEEL SECTION, जो कि ROLLED STEEL SECTION जो है उसका क्या-क्या पार्ट्स होता है, उसका क्या-क्या फिगर होता है। तो इसमें हम लोग देखते हैं these sections are classified into the following four series. सबसे फर्स्ट सीरीज जो है इंडियन स्टैंडर्ड जूनियर चैनल, सबसे फर्स्ट सीरीज जो है Indian standard junior channel. Second है Indian standard light channel I S L C. Third है Indian standard medium weight channel I C M C के नाम से जिसको हम लोग जानते हैं। अब फोर्थ पॉइंट जो है वो इंडियन स्टैंडर्ड स्पेशल चैनल होता है। जब इसका हम लोग फिगर में देखते हैं, फिगर में क्या है कि फिगर में सबसे आगे विड्थ दे दिया गया है कि विड्थ कितना है, उसके बाद में इस विड्थ के बाद ये डेप्थ है एच, उसके बाद में जो हम कल बता कल यहाँ हम लोग जान चुके हैं कि क्या कि हॉरिजेंटल डिस्टेंस को हॉरिजेंटल डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं फ्लेंज, और जो वर्टिकल डिस्टेंस होता है उसको हम लोग बोलते हैं वेब। तो यहाँ पे इस फिगर में यही के बारे में बताया गया, हॉरिजेंटल डिस्टेंस को वेब, हॉरिजेंटल डिस्टेंस को फ्लेंज बोला जाता है एंड वर्टिकल डिस्टेंस को वेब बोला जाता है, जिसमें ROLLED STEEL SECTION का यहाँ तक हम लोग फिगर समझ चुके हैं। इसके बाद में देखते हैं कि rolled steel sections are designed by the series of to which they belong followed by depth in M M and weight in kilo newton per metre. जो ROLLED STEEL SECTION होता है उसको बनाया जाता है डेप्थ में, डेप्थ को एम एम में एंड वेट को किलो न्यूटन पर मीटर में, जिसको भी मार्केट में अवेलेबल होता है I C M C, I C M C three hundred at the rate zero point three five one kilo newton per metre के हिसाब से मार्केट में अवेलेबल होता है। अब यहाँ पे देखते हैं कि ROLLED STEEL SECTION, जो ROLLED STEEL SECTIONS का हम लोग यहाँ पे देख चुके हैं, चैनल सेक्शन देखें, रोल्ड स्टील अब एंगल सेक्शन होता है। तो ये ROLLED STEEL एंगल सेक्शन को दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, ये दो पार्ट्स दो सीरीज में होता है। सबसे फर्स्ट सीरीज को बोलते हैं इंडियन स्टैंडर्ड इक्वल सीरीज, जिसको आई एस ए के नाम से जानते हैं। सेकंड सीरीज को बोला जाता है इंडियन स्टैंडर्ड unequal angle, Indian standard unequal angle जिसको I S A के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ तक हम लोग देख चुके हैं। अब यहाँ इसका फिगर देख समझते हैं कि क्या इसको क्या क्या बोला जाता है। सबसे फर्स्ट ROLLED STEEL एंगल, तो इसको इस फिगर में हम लोग यहाँ पे समझ रहे हैं कि ROLLED STEEL एंगल में ये लेग है हमारा, उसके बाद में यहाँ पे ए, यहाँ पे डिस्टेंस का डिस्टेंस बताया गया है, फिर ये, ये बताया गया है। तो इसी को इसी तरह का मार्केट में प्रोडक्शन होता है road rolled steel equal angle का। जो यहाँ पे इक्वल एंगल बोलेंगे मतलब 90 डिग्री शेप में रहेगा। और rolled steel unequal angle, equal angles में क्या होगा, ये, ये ए डिस्टेंस, जो ये डिस्टेंस है ए डिस्टेंस यहाँ पे जो दिया गया है ए और ये ए, तो ये दोनों साइड यहाँ पे क्या इक्वल दिया गया है कि ये दोनों साइड इक्वल होगा, यहाँ बोल दिया गया है कि ये दोनों साइड इक्वल है। लेकिन जो रोड स्टील अनइक्वल एंगल होगा तो अनइक्वल में ये दोनों साइड इक्वल नहीं होगा। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि रोड स्टील अनइक्वल एंगल में एंगल इक्वल नहीं होता है। एंगल इक्वल 90 डिग्री पर रहेगा, लेकिन ये जो साइड है, ये साइड है ए और बी, ये दोनों डिफरेंट होता है। तो इसी चलते रोड यहाँ पे हम लोग समझें कि ROLLED STEEL इक्वल एंगल और रोड स्टील अनइक्वल एंगल में क्या डिफरेंस होता है। अब आगे देखते हैं, thickness of legs of equal and unequal angle are same. Thickness same होता है, लेकिन rolled steel equal angles, equal and unequal angles are designated by their series name I S A followed by length and thickness. ये जो ROLLED STEEL एंगल जो बना हुआ होता है ये I S A के द्वारा बनाया जाता है, जिसमें हर एक का साइज अलग-अलग होता है। जैसे अगर ROLLED STEEL इक्वल एंगल है तो इसका ये जो लेग्स होगा, लेग्स का इक्वल होता है, लेग्स इक्वल होता है ROLLED STEEL इक्वल एंगल में, और रोल्ड स्टील अनइक्वल एंगल में लेग्स इक्वल नहीं होता है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ROLLED STEEL अनइक्वल एंगल में लेग्स इक्वल नहीं होता है। अब आगे देखते हैं कि ROLLED STEEL टी सेक्शन क्या है। Following five series rolled steel sections are available. जो मार्केट में है वो फाइव सीरीज में अवेलेबल होता है ROLLED STEEL टी सेक्शन। सबसे फर्स्ट है Indian standard normal T bars, जिसको I S N T के नाम से जानते हैं। I S N T के नाम से जिसको जानते हैं उसको बोलते हैं Indian standard normal T bar.
अब आगे में है एक Indian standard heavy flanged bars. अगला है जो I S H T है, Indian standard heavy flange bar. उसके बाद में थर्ड जो है Indian standard special legged bar. Third point जो है इंडियन स्टैंडर्ड ले स्पेशल लेग्ड बार। उसके बाद में डी है इंडियन स्टैंडर्ड लाइट बार, जिसको I S L T के भी नाम से जानते हैं, जिसको बोला जाता है I S L T. और फिर है Indian standard junior T bar, जिसको I S G J T के भी नाम से जाना जाता है। और typical T section is shown in the figure, जो नीचे फिगर आएगा उसमें टी सेक्शन के दिखाया गया है। These rolled steel sections are designated by the series to which they belong followed by depth and weight per meter length. Example I S N T sixty at the rate fifty three newton per meter. जो ये टिपिकल टी सेक्शन जो होता है वो उसको लेंथ और ब्रेथ के हिसाब से मार्केट में अवेलेबल करवाया जाता है। लेंथ बोलने का क्या मतलब है कि followed by depth and weight per metre length. जो यहाँ पे है को डेप्थ के द्वारा देखा जाता है कि उसका वेट पर मीटर लेंथ के हिसाब से मार्केट में अवेलेबल होता है, जिसको I S N T sixty at the rate fifty three newton per metre के हिसाब से मार्केट में अवेलेबल किया जाता है। As per I S code eight zero eight two one nine eight four the following T sections have also been adopted. ये सब जो टी सेक्शंस है जो इस I S code के अनुसार अडॉप्ट किया गया है मार्केट में, तो वहाँ पे क्या है कि Indian standard deep legged T bar first है, जो Indian standard deep legged T bar है, जिसको I S D T के भी नाम से जानते हैं हम लोग। उसके बाद में है Indian standard silt medium weight T bars, जिसको I S M T के भी नाम से जानते हैं। Indian standard silt heavy T bars from I section, जिसको I S H T के नाम से जानते हैं। अब आगे देखते हैं कि आगे में इसका फिगर है रोल्ड स्टील टी सेक्शन का, यहाँ पे हम लोग फिगर देख रहे हैं जिसमें क्या दिखाया गया है कि सबसे फर्स्ट हम लोग ये जानते हैं कि वर्टिकल डिस्टेंस जो होता है वेब है, हॉरिजेंटल डिस्टेंस फ्लेंज होता है। तो ये दो पॉइंट आगे ही हम लोग समझ चुके हैं। जो वर्टिकल डिस्टेंस है वो वेब एंड हॉरिजेंटल डिस्टेंस जो है उसको फ्लेंज, और डेप्थ को एच से यहाँ पे लिया गया है। उसके बाद यहाँ पे इसका ब्रेथ को बी से डिनोट किया गया है, जो ब्रेथ है उसको बी से डिनोट कर दिया गया है। फिर rolled steel T section total इसका फिगर का यहाँ पे बताया गया है कि रोल्ड स्टील टी सेक्शन यहाँ पे कंप्लीट। उसके बाद में आता है रोल्ड स्टील बार्स, जिसको Rolled steel bars are classified into following two series. इसको भी दो सीरीज में डिवाइड किया गया है, जिसको फर्स्ट को बोला जाता है इंडियन स्टैंडर्ड राउंड बार्स, जिसको I S R O के नाम से जानते हैं, Indian standard round bars. Indian standard square bar, जिसको I S S Q के नाम से जानते हैं। ROLLED STEEL bars are designated by I S R O. I S R O means Indian standard round bars, followed by diameter in the case of round bars and I S S Q. I S S Q means Indian standard square bar, followed by the side with width in case of square bars. Example, इसके विड्थ के आधार पे मार्केट में अवेलेबल किया जाता है, जिसको इस प्रकार से बताया जाता है कि I S R O sixteen. I S R O sixteen बोलने का मतलब क्या है कि Indian standard round, round bars का ये सिक्सटीन विड्थ होगा तो इसको I S R O sixteen हम लोग बोलेंगे। फिर है I S R Q twenty. I S R Q twenty बोलने का क्या मतलब है कि जो इंडियन स्टैंडर्ड स्क्वायर बार है, रो-, राउंड बार है, तो उसको ट्वेंटी विड्थ होगा तो उसको हम लोग बोलेंगे I S R Q. फिर रोल्ड स्टील ट्यूब्स है। अब रोल्ड स्टील ट्यूब क्या होता है? These sections are designated by their, their nominal bore sizes. In each size there are three class, namely light, medium and heavy. ROLLED STEEL bars को उसके नॉमिनल बोर साइज के अनुसार बताया जाता है कि वो किस किस प्रकार से मार्केट में अवेलेबल है। जैसे इसमें क्या है कि तीन चीज़ को देखा जाता है, हमेशा तीन क्लास को देखा जाता है। सबसे first light, medium, heavy. Light, medium, heavy बोलने का मतलब क्या है कि वेट के अनुसार उसको देखा जा रहा है। The difference is due to difference in their thickness. ये डिफरेंस कैसे आता है? उसका थिकनेस में डिफरेंस होने के कारण क्या होता है, उसका वेट में डिफरेंस आ जाता है। Hence their cross sectional properties are also difficult. इसलिए क्या होता है कि इसका क्रॉस सेक्शनल प्रॉपर्टी जो होता है वो भी डिफिकल्ट होता है। For example, a forty metre M M tube has three type and their sectional properties are as given below. जो फोर्टी मीटर ट्यूब है उसका स-, स-, थ्री टाइप का है। फोर्टी मीटर जो है वो थ्री टाइप का नॉमिनल साइज का हम लोग के पास में रोल्ड स्टील ट्यूब्स है। अब इसको प्रॉपर्टी नीचे दिया गया है, देखिए जैसे नॉमिनल बोर साइज में इसका फोर्टी दे दिया गया है। आउटर डायमीटर, इसको आउटर डायमीटर होगा इनर डायमीटर से, जब ट्यूब है तो इनर आउटर दोनों होगा। तो आउटर डायमीटर इसको forty eight point three and class है जो लाइट मीडियम हैवी तीन प्रकार का है, जो एक लाइट रहेगा, एक मीडियम रहेगा, एक हैवी रहेगा। जो लाइट है, जो लाइट है उसको टू पॉइंट नाइन जीरो थिकनेस होगा, जो लाइट है उसको टू पॉइंट नाइन जीरो थिकनेस है, और जो मीडियम है उसको थ्री पॉइंट टू फाइव थिकनेस है, जो हैवी है उसको फोर पॉइंट जीरो फाइव यहाँ पे दिया गया है। फिर वेट पर मीटर लेंथ है थर्टी वन पॉइंट नाइन न्यूटन लाइट का, मीडियम का thirty five point four newton and heavy का forty four hundred thirty five newton.
लाइट का एरिया दे दिया गया है क्योंकि उसका थिकनेस है तो एरिया यहाँ पे दे दिया गया है। लाइट का एरिया है 414 M M square and medium का एरिया है 460 M M square and heavy का एरिया है 560 एम एम स्क्वायर। फिर मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहाँ पे दिया गया है लाइट का 107 into ten to the power three and 117.3 into ten to the power three, one hundred thirty nine into ten to the power three heavy का है। फिर लाइट का के का वैल्यू दिया गया है 16.1, मीडियम का 16.0 एंड हैवी का 15.3। अब ROLLED STEEL प्लेट्स होता है, rolled steel plates of the following thickness are available. Rolled steel plates में क्या होता है, इसका थिकनेस में अवेलेबल किया जाता है कि कौन-कौन सा थिकनेस के हिसाब से ROLLED STEEL प्लेट्स को अवेलेबल किया जाता है मार्केट में। तो इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इसके बाद क्या है कि इसके बाद है they are following connections और कॉमनली यूज। जैसे कुछ कनेक्शन का टाइप दिया गया है, तो कनेक्शन क्या है, एक सबसे फर्स्ट है रिवेटेड कनेक्शन, सेकंड है बोल्टेड कनेक्शन एंड थर्ड है जो welded connection. However nowadays riveted connection is being given up. जो अभी के जो इस टाइम है जो रिवेटेड कनेक्शन को ज़्यादातर उपयोग में नहीं लिया जाता है। I S code 800 2007 recommends, I S code यहाँ पे है recommends due recommends use of welded connection but bolted connection are required when various components are fabricated separately and are assembled at the site to get required structure. जैसे क्या हुआ है कि I S code 800 to 2007 क्या करता है, रिकमेंड करता है वेल्डेड कनेक्शन को। जो इस कोड के अनुसार क्या बोला जाता है कि जो आप लोग कनेक्शन लिए, जो कोई दो को ज्वाइंट करिए या दो कनेक्शन कीजिए किसी STEEL STRUCTURE में, तो दो कनेक्शन कीजिए हमेशा वेल्डेड से। लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी हम लोग को बोल्टेड कनेक्शन की भी ज़रूरत पड़ता है। अगर वहाँ पे बोल्ट कनेक्शन नहीं किए, अगर वेल्डेड कनेक्शन कर दिए, तो फिर हमारा स्ट्रक्चर अगर उसको अनओपन करना है या उसको हमको हटाना है, उस स्ट्रक्चर को वहाँ से कहीं और लेके जाना है, तो वहाँ से अगर बोल्टेड कनेक्शन रहेगा तो ईजिली क्या होगा, वो रिमूव हो जाएगा, ईजिली रिमूव हो जाएगा। तो इससे हमको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा कि क्या कि कभी भी हम लोग कोई भी अगर स्ट्रक्चर है उसको नट बोल्ट से हम लोग कसे हुए हैं, बोल्टेड कनेक्शन किए हुए हैं, तो उसको हम कभी भी खोल कस कर उसको कभी भी हम लोग बोल्टेड से कस दे सकते हैं, कभी भी उसको खोल सकते हैं। तो इससे क्या होगा, हम लोग को ज़्यादा टाइम बचेगा और ज़्यादा वहाँ पे सामान का ज़रूरत भी नहीं होगा। बोल्टेड कनेक्शन भी हम लोग को इसलिए ज़्यादातर बोल्टेड कनेक्शन के द्वारा ही बनाया जाता है STEEL STRUCTURE को। वो उतना कभी कभी ही क्या होता है कि वेल्डेड कनेक्शन को यूज किया जाता है, लेकिन I S code 800 to 2007 recommend करता है, मतलब वो बोलता है कि वेल्डेड कनेक्शन ही आप लोग यूज कीजिए। अब इसके आगे है लोड्स। जी अगला टॉपिक है इस DESIGNOF STEEL STRUCTURE जो यूनिट फर्स्ट है INTRODUCTION का अगला टॉपिक है लोड्स। लोड्स क्या है? Various loads expected to act on a structure may be classified as given below. बहुत सारा लोड क्या होता है कि सिविल स्ट्रक्चर जो है, जो STEEL STRUCTURE है उस पर अप्लाई किया जाता है, तो उस पर बहुत सारा लोड जो आता है, तो हर एक का यहाँ पे लोड है, इतना सारा टाइप ऑफ लोड है। इस टाइप्स के बारे में हम लोग समझेंगे। सबसे फर्स्ट जो डेड लोड है, सेकंड है इम्पोज्ड लोड, और थर्ड जो है विंड लोड, और फोर्थ है जो अर्थक्वेक लोड, ईएल के नाम से जानते हैं। उसके बाद में इरेक्शन लोड है, फिर है एक्सीडेंटल लोड्स, फिर है सेकेंडरी लोड्स। तो ये चार, ये हम लोग के सात प्रकार समझें सेकेंडरी इफेक्ट्स तक कि कितने प्रकार टोटल लोड्स होते हैं। तो टोटल यहाँ पे सेवन टाइप्स बताया गया है, सेवन टाइप्स में क्लासीफाई किया गया है। तो सबसे फर्स्ट से हम लोग देखेंगे कि लोड्स को कैसे डिफाइन किया जाता है। तो सबसे फर्स्ट जो है वो डेड लोड है। तो डेड लोड के बारे में देखते हैं कि dead loads, dead loads are include the weight of all permanent construction. For example, in a building, weight of roofs, floors, finishes, walls, beams, columns, footings, architectural finishing material, etc. जो डेड लोड क्या होता है, डेड लोड को बहुत सारा हम अपने बिल्डिंग में परमानेंट कंस्ट्रक्शन में यूज करते हैं। Dead load include the weight of all permanent construction. जो परमानेंट कंस्ट्रक्शन होता है वहाँ हम लोग डेड लोड का यूज करते हैं। जैसे उसका एग्जांपल है डेड लोड का, in a building weight of roofs, जो वेट ऑफ रूफ होता है क्या हो, डेड लोड है। फ्लोर्स, फ्लोर्स भी है डेड लोड के एक टाइप, जैसे और उसके बाद में floor finishes, walls, beams, columns, footings, architectural finishing material ETC, ये सब क्या आता है, ये सब डेड लोड में आता है। Constitute dead loads. These loads may be assessed by estimating the quantity of each material and multiplying it with unit weight. ये सब लोड को हम लोग कैसे एस्टिमेट कर सकते हैं कि इसका हम लोग ईच मटेरियल का क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे इस, इसका यूनिट वेट से, तो हम लोग को जो एस्टिमेट हो जाएगा। एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग में ये इस सब के बारे में अच्छा से चर्चा होगा कि एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग कैसे किया जाता है। यहाँ पे हम लोग सिर्फ समझें कि अगर यूनिट वेट से उस सबको मल्टीप्लाई कर दिया जाए, उस सब क्वान्टिटी को, एस्टिमेट को, तो उस यहाँ पर हम लोग का उसका एस्टिमेट निकल जाएगा। The unit weight of various material in structure are given in I S code 875 part 1। जो यूनिट को वेट है बहुत सारा मटेरियल का, जो अलग-अलग प्रकार का मटेरियल अवेलेबल होता है मार्केट में, तो उसका जो यूनिट वेट है वो आई एस कोड 875 में दे दिया गया है पार्ट फर्स्ट पैरा में। It gives an exhaustive list. For example under the heading Heading brick masonry, it has four types like common clay, engineering bricks, glazed bricks and pressed bricks. देख वहाँ पे क्या है, इस कोड के अनुसार क्या है, इसमें एग्जाम्पल के रूप में कैसे दिया जाता है कि एक ब्रिक मशीनरी का टाइप जो है वो चार प्रकार में है, जैसे बोला गया है। फर्स्ट जो है clay bricks, second engineering bricks, third glazed bricks and fourth pressed bricks. Under the bending under the heading plain concrete there are ten groups. इसी प्रकार में जो हेडिंग के अनुसार दस ग्रुप में डिवाइड किया है। The commonly used values are listed in table 1.2। जो कॉमनली यूज है उसको यहाँ पे टेबल में बताया गया है। It is be noted that under dead load self weight of the structure being designed also should be included, since without design the self weight is not known. This is estimated from reference to similar other. क्या है कि वहाँ पे नोट किया यहाँ पे नोट पॉइंट है कि क्या कि under dead load self weight of the structure being designed, जो जो डेड लोड के पे क्या होता है कि वहाँ पे सेल्फ वेट होता है, स्ट्रक्चर का डिजाइन किया जाता है कि उसका सेल्फ वेट कितना होगा। Since without design the self weight is known, this is estimated for reference to similar other. अगर उसका वेट आगे ही हम लोग सेल्फ वेट नहीं निकालें तो उसी को क्या बोला जाता है, is known, is not known. तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे कि वो डेड लोड के रूप में नहीं लिया जाएगा। सेल्फ वेट आगे हमको पता होना चाहिए, फिर डेड डेड लोड उसको उसको पता करते हैं कि डेड लोड उस पर कितना लग रहा है या कितना है कितना नहीं है। सबसे आगे इस टेबल में हम लोग देखते हैं कि इस टेबल में क्या बोला गया है। इस टेबल में कॉमनली यूज जो हो रहा है डेड लोड्स को उसको बोला जा रहा है। सबसे फर्स्ट जो है एस्बेस्टस सीट, ये कॉमनली यूज है। इसको यूनिट क्या है, zero point one three zero kilo newton per metre square. ये यूनिट है I S code 875 के अनुसार, 875 पार्ट फर्स्ट के अनुसार है, पार्ट फर्स्ट के अनुसार है। तो इस टेबल का भी बहुत ही ज़्यादा यूज है। सबसे फर्स्ट में जो है एस्बेस्टस सीट, जिसको zero point one three zero kilo newton per metre square unit weight होता है। फिर है Mangalore tile with battens, Mangalore tile with battens, इसको zero point seven eight five kilo newton per metre square होता है यूनिट वेट। फिर थर्ड है टेराजो पेविंग ऑफ फ्लोर्स, इसका है zero point two three six kilo newton metre per square. फिर फोर्थ है जो plain concrete twenty four kilo newton per metre cube. Fifth जो है रेनफोर्स्ड कॉन्क्रीट, जिसको twenty five kilo newton per metre cube. Six point जो है ब्रिक मैसनरी, जिसको twenty kilo newton per metre cube बोला जाता है, इसका यूनिट वेट है इस I S code के अनुसार 875 पार्ट फर्स्ट के अनुसार। सीमेंट प्लास्टर सेवन पॉइंट में है 20 kilo newton per metre cube. Eight में है ग्रेनाइट स्टोन मशीनरी, जिसको 24 kilo newton per metre cube उसका यूनिट वेट बताया गया है इस I S code में। फिर है नाइन में स्टील, इसका यहाँ पे यूनिट कोड बताया बताया गया है seventy eight point five kilo newton per metre cube.
जो स्टील का यूनिट कोड है, जो स्टील का यूनिट वेट है, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे याद करने वाला जैसे है कि स्टील का हम लोग यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा यूज करेंगे तो इसका यूनिट वेट का हमको ज़रूरत पड़ेगा। तो इसी चलते इसको रिमेंबर करने वाला चीज़ है कि स्टील का यूनिट वेट कितना होता है, तो 78.5 kilo newton per metre cube, ये हमेशा याद करने वाला है। स्ट्रक्चर्स और by impartial formula based on past experiments experience after completing the design it may be calculated and compared with estimate value. जो स्ट्रक्चर हम लोग बना, बनाए हैं उसके जब कंप्लीट हो जाएगा डिजाइन, उसके बाद में हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं कि एस्टिमेट वैल्यू हम कितना लिए थे और कितना खर्चा हुआ। If the difference is sustainable redesign is required. अगर डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा हुआ, अगर डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा हुआ तो हमको रीडिजाइन करना पड़ेगा। For majority of structure it is not found necessary to redesign. अगर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रक्चर है तो उसमें मेजोरिटी ऑफ स्ट्रक्चर बोलने का क्या मतलब है, अगर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रक्चर हम लोग बना चुके हैं तो उसमें क्या, अगला जो लोड है उसको बोलते हैं इम्पोज्ड लोड। इम्पोज्ड लोड को I S code 800 to 2007 groups में डिवाइड किया गया है। इस लोड में, इस लोड का टाइप होता है live, live load, crane load, snow load, dust load, hydrostatic and earth pressure load, impact load, horizontal loads and parapet balustrades load. ये लोड जो है मिनिमम 7 टाइप्स में क्लासीफाई किया जाता है इम्पोज्ड लोड को। इम्पोज्ड लोड को 7 टाइप्स में डिवाइड किया गया है। इसके सबसे फर्स्ट जो है लाइव लोड एल एल, जिसको शॉर्ट फॉर्म एल एल से डिनोट किया जाता है, इसको हम लोग देखते हैं। The loads which keep on changing from time to time are called live load. जो बार बार चेंज हो, जो लोड बार बार चेंज हो, कभी कुछ है कभी कुछ हो गया, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको लाइव लोड के नाम से जानते हैं। जो बार बार चेंजिंग होता है लोड, उसको लाइव लोड के नाम से जानते हैं। Common example of such loads in a building are the weight of the person, weight of movable partition, dust loads and weight of furniture. जो लाइव लोड होता है उसका यहाँ पे बोला गया क्या कि जो लोड बार बार चेंजेबल लोड है उसको हम लोग बोलेंगे लाइव लोड। तो इसका कॉमन एग्जांपल क्या है कि वेट ऑफ पर्सन, जो पर्सन वहाँ पे गया, किसी स्ट्रक्चर पे गया, उसके बाद में पर्सन स्ट्रक्चर से फिर वापस आ गया, तो उसका क्या हुआ, वेट वहाँ गया फिर आ गया, यानी चेंजिंग लोड है, वहाँ लगा फिर नहीं लगा, यानी चेंजिंग लोड जो वेट ऑफ पर्सन जो है उसको भी एक लाइव लोड का एग्जाम्पल है। उसके बाद में वेट ऑफ मूवेबल पार्टीशन, जो मूवेबल पार्टीशन है उसका भी वेट क्या है, लाइव लोड का एक एग्जाम्पल है। डस्ट लोड, जहाँ पे डस्ट वगैरह होता है उसका लोड भी क्या है, लाइव लोड है। उसके बाद वेट ऑफ फर्नीचर, जो वहाँ पे फर्नीचर लगा हुआ है, जैसे चेयर वगैरह। तो ये सब क्या है, लाइव लोड के एग्जाम्पल है। These loads are to be सब suitably assumed by the designer. ये सब लोड क्या है, वो डिजाइनर के आगे ही देख लिया जाता है कि उस पर कितना लोड अलग से लगेगा, लाइव लोड कितना लगेगा। It is one of the major loads in the design. The यही सब क्या है, एक मेजर लोड होता है किसी डिजाइन पे, किसी स्ट्रक्चर पे। The minimum value to be assumed are given in I S 875 part two. I S code 875 part two 1987 में दे दिया गया है कि मिनिमम एज्यूम की इतना करना चाहिए हमको किसी भी स्ट्रक्चर को बनाने से पहले। It depends upon the intended use of the building. These values are presented for a square meter of floor area. The course gives the values of loads for the following occupancy classification. ये सब जो लोड है I S code 875 part 2 1987 के अनुसार दे दिया गया है कि कितना हमको पहले ही लोड को लेकर चलना है किसी भी डिजाइन या स्ट्रक्चर को बनाने से पहले। तो ये सब जो कोड है इसको classify, these codes gives the values of loads for the following occupancy classification. यही सब कोड क्या देता है, वैल्यू ऑफ लोड्स को देता है कि कितना वहाँ पे लोड को हमको पहले से ही पता करना चाहिए। तो सबसे फर्स्ट में जो है क्लासिफिकेशन वो है रेसिडेंशियल बिल्डिंग। रेसिडेंशियल बिल्डिंग में dwelling house, hotels, hostels, boiler rooms and plant rooms, garages. ये सब क्या है, रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लोड को हमको पहले ही जानना चाहिए। एजुकेशनल बिल्डिंग की क्लासिफिकेशन सेकंड है, थर्ड है इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग, फोर्थ है असेंबली बिल्डिंग, फिफ्थ पॉइंट है business and office building and six point है mercantile building and seven point है इंडस्ट्रियल बिल्डिंग एंड जो एट पॉइंट है वो स्टोरेज रूम्स। ये सब जो पॉइंट्स है इस पॉइंट्स में हम लोग को पहले ही देखना होता है कि कितना उस पर लोड लगेगा किसी भी डिजाइन या स्ट्रक्चर को बनाने से पहले। The code gives uniformly distributed load as well as concentrated load. जो कोड होता है, जो यहाँ पे कोड बताया गया है, उस कोड के अनुसार यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड को भी देखा जाता है और कॉन्सेंट्रेटेड लोड को भी देखा जाता है। The structure are to be investigated for both uniform distributed and worst position of concentrated load. जो स्ट्रक्चर जो बन रहा है उसका पहले ही इन्वेस्टिगेशन हो जाना चाहिए कि वहाँ पे यूनिवर्स, यूनिवर-, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड कितना होगा और worst position of concentrated load कितना होगा। The one of which gives worst effect effort is to be considered for the design, but both should not be considered to act simultaneously. क्या है वहाँ पे हम लोग को एक जो है कि कौन सा लोड वहाँ पे लगेगा या कौन सा लोड नहीं लगेगा इसके बारे में हमको जानना चाहिए। वहाँ पे क्या है कि एक वर्स्ट इफेक्ट है, मतलब बहुत ही बैड इफेक्ट होता है अगर दोनों लोड एक ही साथ एक ही जगह पे लग जाए, डिस्ट्रीब्यूटेड कॉन्सेंट्रेटेड अगर एक ही समय पे एक्ट होने लगे तो वहाँ पे बहुत ही बैड कंडीशन हो जाएगा। In a particular building live load May change from room to room. जो पर्टिकुलर रूम होता है उसमें क्या होता है कि live load room to room changes changeable होता है। फॉर एग्जांपल इन होटल और हॉस्टल और hostel building the loads are specified are. जो होटल और हॉस्टल में क्या है, लोड्स क्या है, वहाँ पे स्पेसिफाई किया गया है। यहाँ हम लोग देखते हैं टेबल के अनुसार लाइव रूम्स एंड बेडरूम्स, उसमें क्या है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगता है जिसमें two kilo newton per M M square यहाँ पे दे दिया गया है कोड के अनुसार, जो I S code था उसके अनुसार। कॉन्सेंट्रेटेड लोड 1.8 किलो न्यूटन। लेकिन जो लिविंग रूम है और बेडरूम है उसमें देखिए कि UDL uniformly distributed load two kilo newton per M M square है, और किचन है जहाँ three kilo newton per M M square है। तो यहाँ पे क्या है, लोड वैरी हो रहा है, तो लोड जब वैरी होगा तो वहाँ पे लाइव लोड आएगा। तो यहाँ पे हम लोग सब टेबल को देख, देख लेते हैं तुरंत। Kitchen three kilo newton per metre square and concentrated load four point five kilo newton. Dining rooms में four kilo newton per M per metre square है और concentrated load two point seven kilo newton. Office rooms में है two point five kilo newton per metre square and concentrated load है two point seven kilo newton. Store rooms में है five kilo newton per metre square UDL uniformly distributed load and concentrated load है फोर पॉइंट किलो न्यूटन। तो यहाँ हम लोग इतना जो इसमें रूम्स में देखें, सभी रूम्स में क्या है, यूडीएल और कॉन्सेंट्रेटेड लोड सब जो है दोनों वैरी कर रहा है, हमेशा वैरी कर रहा है। लिविंग रोड में, लिविंग रूम में two kilo newton per metre square जैसे यूडीएल था, वैसे ही अगर देखा जाए तो डाइनिंग रूम है four kilo newton per metre square. तो लोड जो वैरी कर रहा है तो इसी चलते क्या है, इस सबको बोला जाता है लिविंग, ये सबको बोला जाता है कि लाइव लोड के नाम से जानते हैं हम लोग कि लाइव लोड कितना लग रहा है। तो ये सब पॉइंट्स के जरिए हम लोग समझते हैं कोड्स के जरिए कि यूडीएल और कॉन्सेंट्रेटेड लोड कितना कितना किसी भी ऑब्जेक्ट पर, किसी भी स्ट्रक्चर पे लगता है। इसके बाद में है क्रेन लोड, सीएल के नाम से जिसको जानते हैं। These loads includes loads from cranes and other machines acting on the structure. The loads may be taken as per manufacture supplies data. In the absence of a specific indication they may be taken as given below. IS code 800 to 2007 clause 33.5.0। जो IS code 800 to 2000 के अनुसार क्लॉज 3.5.4 में बोला गया है कि ये सब लोड जो है क्रेन्स का, क्रेन्स का लोड और किसी मशीन्स का लोड अगर स्ट्रक्चर पे आता है तो उसको बोलते हैं क्रेन लोड। उसके बाद में आता है vertical loads plus full impact from one crane और two cranes in case of one behind another operation plus vertical load of other cranes in the bay. जो है वहाँ पे लोड जो लगता है वर्टिकल लोड्स, जैसे जो वर्टिकल जो वहाँ पे कोई मशीन्स वगैरह है रखा हुआ है तो उसका लोड और फुल इम्पैक्ट लोड और जितना टोटल लोड लग रहा है, ये दो केस है कि वहाँ पे क्रेन लोड का, यहाँ पे क्रेन लोड का दो यहाँ पे केस बता दिया गया है कि कैसे कैसे क्रेन लोड अप्लाई होता है, कैसे कैसे क्रेन लोड किसी स्ट्रक्चर पे होता है। Horizontal thrust one crane only और आगे हॉरिजेंटल थ्रस्ट एक और उसके बाद में two in case of one behind another operation in the bay. अगर हॉरिजेंटल थ्रस्ट लग रहा है, अगर एक ऑपरेशन हो रहा है जहाँ पे, जहाँ पे मतलब किसी स्ट्रक्चर पे अगर कुछ काम हो रहा है तो अगर वहाँ पे हॉरिजेंटल थ्रस्ट लग रहा है, उसके बाद में भी हम एक और हॉरिजेंटल थ्रस्ट के लिए अनदर ऑपरेशन के लिए उसको रखे हुए हैं, तो वो जो दो लोड लग रहा है उसको भी यहाँ पे क्रेन लोड में लिया जाता है। In case of multi bay multi crane gantries only two bay of building cross sections में भी कंसाइडेड। अगर मल्टी बे मल्टी क्रेन है, मल्टी बे मल्टी क्रेन बोलने का मतलब क्या है कि वहाँ से एक से दो से ज़्यादा क्रेन्स वगैरह है, तो वहाँ पे क्या बोला जाता है कि two way of building cross sections में भी कंसाइडेड। वहाँ पे टू वे बिल्डिंग का लेंगे हम लोग कि टू बे में यहाँ पे कितना लोड्स लग रहा है, यहाँ पे बे में कितना, इससे जो पहले वाला जो पॉइंट था उसमें बे में लोड्स हम लोग देख रहे हैं। तो उसके बाद में है the longitudinal thrust on the crane track rails shall be considered for maximum of two loaded cranes on the track. जो लॉन्गिट्यूडनल थ्रस्ट होता है क्रैक क्रेन का ट्रैक रेल पे, रेल ट्रैक पे, किसी ट्रेन को, किसी ट्रैक पे अगर कोई क्रेन लोड जा रहा है तो उसमें मैक्सिमम हम लोग देखते हैं कि कितना लोड अप्लाई हो रहा है, तो उसको लॉन्गिट्यूडनल थ्रस्ट भी बोलते हैं। फिर ई पॉइंट में है जो lateral thrust and longitudinal thrust acting across and along the crane rail respectively shall be assumed not to act simultaneously. The effect of each force shall however be investigated separately. जो लेटरल थ्रस्ट और लॉन्गिट्यूडनल थ्रस्ट लगता है उसको हम लोग ईच फोर्स को अलग-अलग इफेक्ट में देखते हैं। अगर दोनों को अलग-अलग प्रकार से भी इन्वेस्टिगेट किया जाए तो हम लोग देखते हैं कि उसका अलग-अलग इफेक्ट्स आता है स्ट्रक्चर पे। उसके बाद में थर्ड जो है स्नो लोड। स्नो लोड को I S code 875 part 4 के में डील किया गया है। Deals with snow loads on the roof of the building. ये क्या है कि ये रूफ ऑफ द बिल्डिंग पे जो लोड्स अप्लाई होता है उसको बोला जाता है snow load. This load is to be considered for building to be located in regions where snow is likely to fall. ये स्नो लोड को हम लोग कहाँ देखते हैं, जहाँ स्नो जिस जगह पे, जिस प्लेस पे स्नो का फॉल, स्नोफॉल होते रहता है in the duration of time, तो वहाँ पे हम लोग देखते हैं कि उसको वहाँ पे उस बिल्डिंग के जो स्ट्रक्चर के सबसे ऊपर वाला जो रूफ स्ट्रक्चर होता है वहाँ पे जो लोड अप्लाई होता है स्नो के जरिए, तो उसको हम लोग बोलते हैं snow load. The, the snow load acts vertically downward. Snow low, snow load vertically downward apply होता है किसी भी स्ट्रक्चर पे। It may be expressed in kilo newton per metre square. जो स्नो लोड होता है उसको हम लोग एक्सप्रेस करते हैं kilo newton per metre square के रूप में। The load on the roof due to accumulation of a snow is obtained by the expression S is equal to mu S O.
तो इस टॉपिक में हम लोग यहाँ तक देख चुके हैं कि स्नो लोड कहाँ तक है, स्नो लोड को क्या बोलते हैं, क्रेन लोड को क्या बोलते हैं। इसके आगे वाला टॉपिक में हम लोग आओ आगे देखेंगे कि किस किस प्रकार में जो लोड को डिवीजन हुआ था, क्लासिफिकेशन हुआ था। ये हम लोग स्नो लोड यहाँ तक हम लोग पढ़ चुके हैं। इसके आगे वाला में देखेंगे कि डस्ट लोड क्या होता है, हाइड्रोस्टैटिक लोड क्या होता है, earth hydrostatic and earth pressure क्या होता है, इम्पैक्ट लोड क्या होता है, horizontal loads on parapet and balustrade क्या होता है। ठीक है, यहाँ तक।